जय जगन्नात जय माज समलेश्वरी ओडिशार भाई भावणी मानकु मोर जुहार नुवा वर्स समस्तक पाईं मंगल मैं हेवू ओडिशा के मानिय राजपाल प्रफसर गनेशिलाल जी, मुक्ष मंत्री मेरे मित्र स्रिमार नविन पतनायक जी, केंद्रिय केमिनेट में मेरे सहयोगी डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंग जी, ओडिशा के ही रतन बाई दरमेंद्र प्रदान जी, प्रताप सारंगी जी, सांसत और विधायगण, IIM संबलपूर की चैर पर्शन, स्रिमती अरुंदती भटाचारी जी, डारेक्टर, प्रोफिसर्स, मादेव जायश्वाल जी, फैकल्टी स्टाफ और मेरे सभी युवा साथियों, आज, IIM केंपस के सिलान्यास के साथ ही, ओडिशा के युवा सामर्थ को मजबूती देने वाली एक नविन शिला भी रखी गई है, IIM संबलपूर का पर्मानेंट केंपस, ओडिशा की महान संस्कृति और संसाधनों की पहचान के साथ, ओडिशा को मेनेजमेंट की दुनिया में नई पहचान दिलाने वाला है, नए वर्ष के शुरुवात में इस सुभारंब ने हम सब के आनन्द को दो गुना कर दिया है, साथियों बीते दसकों में एक ट्रेंड देश ने देखा, बाहर बने मल्टी नेशनल्स बड़ी संख्या में आए और इसी धर्ती पर आगे भी बड़े, ये दसक और ये सदी भारत में नए नए मल्टी नेशनल्स के निर्मान का है, भारत का सामर्थ दुनिया में एच्छा जाए, इसके लिए ये उत्तम कालखंड आया है, आज के स्टार्ट अप भी कल के मल्टी नेशनल्स है, और ये स्टार्ट अप्स जादा तर किन शहरों में बन रहे हैं, जिनने हम आम तोर्प के भाषा में टियर टू, टियर थ्री सिटीज कहते हैं, आज स्टार्ट अप्स का उभार उन जगह पे देखाबने को मिलता है, इन स्टार्ट अप्स को, भारतिय युवाओं की नई कम्पनियों को, और आगे बढ़ने लेकिये, उसके लिए बहतरीन मैनेजर्स चाहिए, देश के नए ख्षेत्रों में, नए अनुभव लेकर निकल रहे मैनेजमेंट एक्षपर्ट्स, भारत की कम्पनियों को, नई उचाई देने में, बड़ी भूमी का निपाएंगे, साथियों, मैं कहीं पढ़ रहा था, कि इस साल, कोवीड संकट के बावजुद, भारत ने, पिछले सालों की तुलना में, ज्यादा यूनिकॉन दिये हैं, आज, खेती से लेकर स्पेस सेक्टर तक, जो अभूत्पुर्व रिफॉंस किये जा रहे हैं, उनमें स्टार्ट अप्स के लिए, स्कोप लगातार बढ़ रहा है, आपको इन नई संभावनाओं के लिए, खुद को तयार करना है, आपको अपने केरियर को भारत की आशाओं और आख्याओं अंच्छाओं के साथ जोड़ना है, इस नए दसक में, ब्रांड इंडिया, ब्रांड इंडिया को नई ग्लोबल पहचान दिलाने की जिम्मादारी, हम सब पर है, विशेश रुप से हमारे नवजवानों पर है, साथियों, आयायम संबलपुर का धे मंत्र है, नव सर्जनम, सुचीता, समावेशत अद्वम, यानि इनोवेशन, इंटीग्रिटी और इंक्लूजिवनेश, आपको इस मंत्र की ताकत के साथ, देश को अपनी मेनेजमेंट स्किल दिखानी है, आपको नए निर्मार को तो प्रुच्छाइद करना ही है, सभी के समावेश पर भी जोड़ देना है, जो विकास की दोड में पीछे चुट गया है, उसे भी साथ लेना है, जिज जगह पर आएम का पर्मनेंट केंपस बन रहा है, वहाँ पहले से मेडिकल युनिवर्सिटी है, इंजिनेरिंग युनिवर्सिटी है, तीन और युनिवर्सिटी है, साइनी स्कूल भी है, सी आर पी एफ और पुलिस के रे टेनिंग इंस्टिटूट भी है, जो लोग संबलपूर के बारे में जादा नहीं जानते, वो भी अब अंदाज लगा सकते हैं, कि IIM जैसे प्रतिशिस संस्थान के बनने के बाद, ये खेत्र कितना बड़ा एजुकेशन हब बनने जा रहा है, संबलपूर, IIM और इस खेत्र में पढ़ने वाले स्टूडेंस, प्रोफेशनल्स के लिए, सबसे खास बात ये होगी, कि ये पूरा इलाका ही एक तरह से आपके लिए एक प्रैक्टिकल लेब की तरह है, ये जगह प्राकृतिक रुप से इतनी भव्य है, ओडिशा का गवराओ, हिराकुन बांद, आपसे कोई जादा दूर नहीं है, बांद के पास देवरीगड सेंचुरी, अपने आप में खास्तो है ही, इसके बीच में वो पुंडेस्थान भी है, जिसे वीर सुरेंद्र साइंजी ने अपना बेस्ट बनाया था, इस एरिया के टुरिजम पोटेंशल को और बनाने के लिए, यहां के स्टूडेंट्स के आइडियास और मेनेजरियल स्कील बहुत काम आ सकते हैं, ऐसे ही संबलपुरी टेक्स्टाइल भी बेश विदेश्ट में मश्वूर है, बांधा इकत, बांधा इकत फैबरिक, उसका यूनिक पैटरन डिजाइन और टेक्शर बहुत ही खास हैं, इसी तरह इस ख्षेत्र में हेंडी क्राप का इतना काम होता है, सिल्वर फिलिग्री, पत्थरों परनकासी, लकडी का काम, ब्रास का काम, हमारे आदिवासी भाई भेहन भी इसमें बहुत पारंगत है, आयाएम के छात्र छात्राओं के लिए संबलपूर के लोकल को वोकल बनाना, उनका एक एहम दाईत्व है, साथियों, आप ये भी भली भाती जानते हैं, कि संबलपूर और उसके आसपास का इलाका, अपनी मिनरल और माइनिंग स्ट्रेंट के लिए भी जाना जाता है, हाई ग्रेड आयरन हो, बॉक्साइट, क्रोमाइट, मेंगेनीज, कोल, लाइम स्टोन से लेकर, गोल, जेम स्टोन, डायमन, यहां की प्राकृतिक संपधा को अनेक गुना बढ़ाते हैं, देश के इन नेचरल एसेस को बहतर मैनेजमेंट कैसे हो, कैसे यह पूरे छेत्र का विकास करें, लोगों का विकास करें, इसे लेकर भी आपको नए आइडियाज पर काम करना है, साथ क्यों, यह मैंने आपको कुछी उदान दिये हैं, उडिशा में बनसंपधा, खनीज, रंगबती, संगीत, आदिवासी आर्ट और क्राप, स्वभाव कभी गंगाधर, महर की कविताएं, क्या नहीं है उडिशा के पास, जब आप में से अनेक साथी, संबल पूरी टेक्स्टाइल, या फिर कटक की फिलिगरी कारिगरी, उसको ग्लोबल पहचान दिलाने में, अपने काउशल का इस्तमाल करेंगे, यहां के टुरिजम को बढ़ाने के लिए काम करेंगे, तो आत्मंदिर भर भारत अभ्यान के साथ ही, ओडिशा के विकास को भी और गती मिलेगी, और नए उचाई मिलेगी। साथियों, लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए, आप सभी आयाएम के युवा साथियों को नए और इनोवेटिव समाधान पलासने हैं। मुझे विश्मास है, हमारे आयाएम्स आत्म निर्भरता के देश के मिशन में स्थानिय उत्पादों और आंतराश्तिय कॉलिबरेशन के बीच ब्रीच का काम कर सकते हैं। आप सभी का जो इतना विशाव और दुनिया के कौने में कौने में फैला अलूमनाई नेटवर्क है, वो भी इसमें बहुत मदद कर सकते हैं। साल 2014 तक हमारे हां 13 IIM थे, अब देश में 20 IIM है, इतना बड़ा टैलेंट पूल आत्म निर्भरत भारत अभ्यान को बहुत विस्तार दे सकता है। साथियों, आज दुनिया में ऑपर्चुनिटीज भी नहीं हैं, तो मेनेजमेंट की दुनिया के सामने चैलेंजीज भी नहीं हैं। इन चैलेंजीज को भी आपको समझना होगा। अब जैसे एडिटिव प्रिंटिंग या थे 3D प्रिंटिंग पूरीडी प्रोडक्शन एकोनोमी को ही चेंज कर रही है। अभी आपने न्यूज में सुना होगा, पिछले महिने ही एक कम्पनी ने चैन्नई के पास एक पूरी दो मंजिला इमारत को ही 3D प्रिंट किया है। जब जब प्रोडक्शन के तरीके बदलेंगे तो लॉजिस्टिक्स और सप्लाइ चेंज से जुड़ी व्यवस्ताओं में भी बदला होगा। इसी तरह टेक्नलोजी आज हर जियोग्राफिकल लिम्रिटेशन को दूर कर रही है। एर कनेक्टिविटी ने 20 वी सदी के बिजनेस को सिमलेस बनाया तो डिजिटल कनेक्टिविटी 21 वी सदी के बिजनेस को ट्रांस्फॉर्म करने वाली है। वर्क फॉर्म एनिवेर के कंसेप्ट से पूरी दुनिया ग्लोबल विलेस से ग्लोबल वर्क प्लेस में बदल गई है। भारत ने भी इसके लिए हर जरूरी रिफॉंद बीते कुछ महिनों में तेजी से किये है। हमारी कोशिश है कि हम ना सिर्फ समय के साथ चले बलकि समय के पहले चलने की भी कोशिश करें। साथियों जैसे काम के तरीके बदल रहे हैं वैसे ही management skills की डिमान भी बदल रही है। अब टॉप डाउन या टॉप हेवी management के बजाए collaborative, innovative और transformative management का समय है। यह collaboration अपनियों के साथियों के साथ जरूरी है ही। boards और algorithms भी अब team members के रूप में आपके साथ है। इसलिए आज जितना human management जरूरी है उतना ही technological management भी आवशक है। मैं तो आप से भी और देश भर के I.M. से और business management से जुड़े दूसरे स्कुलों से एक आगरे करू है। कोरोना संक्रमन के इस पूरे दौर में टेक्नलोजी और team work की भावरता से देश ने कैसे काम किया। किस प्रकार से 130 करोड देश वाज़्यों की सुरक्षा के लिए कदम उठाये गए। जिम्यवान गया उठाई देगे। कॉलोब्रेशन किया गया। जन्भागीदारी का भ्यान चला गया। इन सारे विश्यों पर रिसर्च होना चाहिए। डॉक्मेंट तयार होने चाहिए। 130 करोड के देश ने कैसे समय समय पर इनोवेट किया। कैपेसिटी और कैपेबिलिटी को कैसे भारत ने भहुत कम समय में ही एक्ष्पांड किया। इनसे मैनेजमेंट का बहुत बड़ा सबक है। कोवीड के दोरां देश ने PPE कीट का, मास्क का, वेंटिलेटर का पर्मनेंट सोलूशन निकाल दिया है। साथियों हमारे यहां एक परंपरा बन गई थी कि problem solving के लिए short term approach अपनाई जाए। देश अब उठ सोच से बहार निकल गया है। अब हमारा जोर ततकालिक जरूरतों से भी आगे बढ़कर long term solution पर है। और इसमें management का भी एक बहुत अच्छा सबक सिखने को मिलता है। हमारे बीच में अरुंदर्दी जी मौझूद है। देश में गरीबों के लिए जनदन खातों के लिए किस तरह की planning हुई। किस तरह implementation हुआ। इसका management किया गया। इस पूरे process की तो वो भी गवा रही है। कि उसमें वो बैंक समालती थी। जो गरीब कभी बैंक के दरवाजे तक नहीं जाता हो। ऐसे 40 करोड से जादा गरीबों के बैंक एकाउंट खोलना इतना भी आसान नहीं है। और ये बाते में आपको इसलिए बता रहा हूँ। क्योंकि मेनेजमेंट का मतलब बड़ी-बड़ी कंपनियां समालना भी नहीं होता। सच्चे अर्थ में तो भारत जैसे देश के लिए मेनेजमेंट का मतलब जिन्दगियां समालना भी होता है। मैं आपको एक और उदहर देता हूँ। और ये इसलिए हम है कि उड़ी से कही संतान भाई धर्मेंदर प्रदान जी की इसमें बड़ी भूमवी का रही है। साथियों हमारे देश में रसोई गैस आजादी के करीब करीब दस साल बात आही गई थी। लेकिन बात के दसकों में रसोई गैस एक लगजरी बन गई। रहिशी लोगों की प्रतिश्चा बन गई। लोगों को एक गैस कनेक्शन के लिए इतने चक्कर लगाने पड़ते थे। इतने पापड बेलने पड़ते थे और फिर भी उन्हें गैस नहीं मिलती थी। हालत ये थी कि साल 2014 तक आज से 6 साल पहले 2014 तक देश में रसोई गैस की कवरेज शिरफ 55 परसंट थी। जब एप्रोच में पर्मनेंट सॉलूशन का भाव न हो तो यही होता है। साट साल में रसोई गैस की कवरेज सिर्फ 55 परसंट अगर देश इसी रफ्तार से चलता तो सबको गैस पहुँचने में ये शताब्दी भी आधी और बित जाती है। 2014 में हमारी सरकार बनने के बाद हमने तय किया किसका पर्मनेंट सॉलूशन करना ही होगा। आप जानते हैं आज देश में गैस कवरेज कितनी है। 98 प्रतिशत से भी जादा। 98 परसंट से भी जादा। और यहां मेनेजमेंट से जुड़े आप सभी लोग जानते हैं कि शुरुवात करके थोड़ा बहुत आगे बढ़ना आसान होता है। असली चलेंज होता है कवरेज को 100 परसंट बनाने में। साथियों फिर सवाल यह हैं कि हमने यह कैसे प्राप्त किया है कैसे अचीव किया। यह आप मेनेजमेंट के साथियों के लिए बहुत अच्छी केस्टरी है। साथियों हमने एक तरफ प्राप्लेम को रखा। एक तरफ परमनेंट सॉलुशन को रखा। चुनवती थी नए डिस्टिबुटर की। हमने 10,000 नए गैस डिस्टिबुटर कमिशन किये। चुनवती थी bottling plant capacity की। हमने देश भर में नए bottling plant लगाए। देश्टिक शमता को बढ़ाया। चुनवती थी import terminal capacity की। हमने इसे भी सुधा रहा। चुनोती थी pipeline capacity की, हमने इस पर भी हजारों करोड रुपे खर्च किये और आज भी कर रहे हैं, चुनोती थी गरीब नाभर्थियों के चयन की, हमने ये काम भी पूरी पार्दर्सिता से किया, विशेश तोर पर उज्वला योजना शुरू की, साथियों, permanent solution देने की इसी नियत का नतीजा है, कि आज देश में 28 करोड से जादा गैस कनेक्शन है, 2014 से पहले देश में 14 करोड गैस कनेक्शन थे, सोचिये, 60 साल में 14 करोड गैस कनेक्शन, हमने पिछले 6 वर्षों में देश में 14 करोड से जादा गैस कनेक्शन दिये है, अब लोगों को रसोई गैस के लिए भागना नहीं पड़ता, चक्कन नहीं लगाना पड़ता, यहां उड़िसा में भी उजवला योजना की वेज़े से, करीब करीब 50 लाग गरीब परिवारों को गैस कनेक्शन मिला है, इस पूरे अभ्यान के दोरान देश ने जो कैपसिटी बिल्डिंग की उसी का नतीजा है कि उड़िसा के उननिस जिलों में सीटी गैस डिस्ट्यूबिशन नेट्वर्क तैयार हो रहा है, साथियों, यह उदाहरन मैंने आपको इसलिए भी समझाया, क्योंकि जितना आप देश की जरुरतों से जुड़ेंगे, देश की चुनोतियों को समझेंगे, उतने ही अच्छे मेनेजर्स भी बन पाएंगे, और उतने ही अच्छे उप्तम सॉलूशन भी दे पाएंगे, के लिए जरूरी है, वो सिर्फ अपनी एक्सपर्टाइज तक ही फोकस न रहें, बल्कि उनका दायरा व्यापक होना चाहिए, इसमें बड़ी भूमी का महा, पढ़ने आने वाले स्टूडेंज की होती है, नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में, ब्रॉड बेश, मल्टी डिसिप्लिनेरी, होलिस्टिक एप्रोच पर बल दिया गया है, प्रॉफेशनल एजुकेशन के समाज के साथ जो साइलोस आ जाते से, उनको दूर करने का प्रयास किया जा रहा है, हम राश्ट्र के विकास के लिए हर किसी को में स्ट्रिम में मुख्य धाना में लाना चाहते हैं, ये भी तो इंक्लूजिव नेचरी हैं, मुझे भरोसा हैं, आप इस वीजन को पूरा करेंगे, आपके प्रयास, आया एम संबलपूर के प्रयास, आत्म निर्भर भारत के अभ्यान को सिद्ध करेंगे, इनी शुब कामनाओं के साथ आपन मान को बहूत बहूत धन्यवाद, नमस्कार. आपनाजãyो और मिजएत हैं, आपके रड्यास, आत्म नेचरेंगे, एम रहेँ पिंदे करेंगे, eli हम बहुत देजुब केपके औरायके मिएके मिएकरी हैं, आपके खाय, आपके करेंगे, आत्मेजूरूरू औरहेऊे, आपके बहूत आत्म strv, बह मैं आपके कके आत्म userik